चलो अवे आपड़े पाठ एक जोताता राशानिक प्रक्रियाओ और अने समी करणों जेनी अंदर आपड़े चर्चा करीती एमा लास्ट आपड़े जे मुद्धानी चर्चा करी एमा आपड़े जोताता के राशानिक प्रक्रियाओ ना प्रकारों आपड़े बे प्रक्रियाओ नी चर्चा करी एक हती संयोंगी करण प्रक्रिया और बीजी हती विगटन प्रक्रिया तो संयोंगी करण प्रक्रिया कोने के वाए तो संयोंगी करण प्रक्रिया एकले जे राशानिक प्रक्रिया नी अंदर बे अथ्वा बे थी वदू प्रक्रिया को माथी एकज निपज बने तो एने संयोंगी करण प्रक्रिया के वाए और बीजी जोईती आपणे विगटन प्रक्रिया एमा आतू के एकज प्रक्रियक होए अने इप्रक्रियक माथी बे अथ्वा बे थी वदू निपज बनती होए तो एने विगटन प्रक्रिया के वाए अने विगटन प्रक्रियानी अंदर प्रक्रियक ने तोडवा माटे गर्मी नी जरूर पड़े, उश्मा नी जरूर पड़े खणी वखत विद्युत प्रवा नी जरूर पड़े, सुरिय प्रकास नी पन जरूर पड़े आवी ते अलग-अलग माध्यमों नी जरूर पड़े तो जो गर्मी आपवानी जरूर पड़े गर्मी आपवी ने आपड़े ए प्रक्रियक ने तोड़ वानों होए तो एने उश्मिय विगटन केवा माँ आवे आवे 4 पचीनी जे 3G प्रक्रिया जे छे एछे विश्थापन प्रक्रिया एनी आपडे चर्चा करिये के विश्थापन प्रक्रिया कोने के वाए विस्थापन प्रक्रिया प्रवृत्ती लोखन नी त्रोण खिलियो लई तैने काज पेपर पर गसीने साफ करो अने बी निशान करेली बेक कस नडियो लो दरेक कस नडिमा आसरे 10 ml कौपर सलफेट नुद्रावन लो बरबर यहां तमने एक प्रवुती आपी छे ए प्रवुती द्वारा आपड़े विस्थापन प्रक्रिया समझवानों प्रहत्न करिये यहां तमने गिदू के तमारे लोखन नी त्राण खिल्यो लेवान अने उपर काच पेपर गसी अने बरोबर साप करी लेवाने लोखन यहां प्रेला चे ए अने बी बे लेवलिंग करेला चे ए अने बी अने अने इन्द सुम बरवानू छे तो कोपर सलफेट नू द्रावण भरवानू छे कोपर सलफेट नू सुत्र चे CUSO4 यहां आप्रे द्रावण अंदर भरवानू लोखन नी बे खिल्ली ओने दोरी वडे बांदी ने कोपर सलफेट नू द्रावण थी बरेली एक कस्त नड़ी बी मां 20 मिनिट मांटे डूबाळो सरखामनी करवा माटे लोखन नी एक खिल्ली ने अलग राखो सरखामनी कोपर सलफेट ना द्रावण मां अने पची तमारे नू निरीक्षन करवानू कि आ खिल्ली मां सुन फेरफार थयो अपने त्रौन खिल्ली ली दिती यहां बे खिल्ली डूबाळी ची यहां एक खिल्ली अलग राखी ची 20 मिनिट बाद बन्ने खिल्ली ओने कोपर सलफेट ना द्रावण मां थी बहार काड़ो कस नड़ी ए अने बी मा रहेला कोपर सलफेट ना द्रावण ना रंग नी तिवरता नी सरखामनी करो बरबर अवे जएर आपने बन्ने खिल्ली ओने कोपर सलफेट ना द्रावण मांथी बारे काड़ सू त्यों अपने खिल्ली ओपर कोपर नू स्टर चड़ी जा से पोपर एनी उपर अवी जैसे लोखण नी खिली उपर अने जे द्रावान नो रंग जतो बरबर छे ए पण आचो थे जैसे जो तमने यहां बे कर्ष्णड़ी बतावे ली छी यहां A ने B कर्ष्णड़ी आपने सरुवात मली दी थी पाण A कर्ष्णड़ी एम में राकि आप 10 नड़ी B ना कॉपर सल्फेट ना द्रावान नो रंग आचो थाई छे कॉपर सल्फेट ना द्रावान मा डुबालेली खिल्ली ओना रंग नी सर्खामनी अलग राखेली खिल्ली साते करो कौपर सलफेट ना द्रावण मा डुबाडेली लोखन ने खिल्ली कथाय रंग नी थाय छे शा माटी लोखन ने खिल्ली कथाय रंग नी थाय छे अने कोपर सलफेट नो बूरो रंग जाको इटले के आछो थाय छे प्रव्रुत्तिमा आ प्रमाने प्रक्रिया था अपने प्रक्रिया नीचे बता वेली चें या जेचे आने विश्थापन केवाई तो सुन करिऊ तम्हें जो हो यां के लोखन ने खिली जेचे एने कोपर सलफेट ना द्रावाण मादू बाड़िये तो कोपर सलफेट नूं सुत्र जो तम्हें ।कर में बाड़िये सरही कोपर होगोपर सलफेट ने कोपर सलफ सर्फ ने खिली ना देके रहाई जने एक सामिटतों निपजमासू बनिऊ एफी एसो फोर, बरबर सी यू तियां थी दूर थेगियो और एनी जिग्याए एफी आयां गोठवाई गियो, अने प्लस सी यू अलग थेगियो, ताने विस्थापन करिऊ केवाई, बरबर छे कोईपन धातुनू जो कोईपन ड्रावन होए, एमां थी बिजी कोईपन धातू जो जो छे एने त्यां थी खसेडी दे, बरबर एनू विस्थापन करिऊ दे, तो एने विस्थापन प्रक्रिया केवाँ मा आवे छे, बरबर त्यां थी एने खसेडी दिदू एले विस्थापन प्रक्रिया केवाँ मा आवे छे, बरबर त्यां थी आ प्रक्रियामा आयन कौपर सलफेट ना द्रावण माथी कौपर ने विस्थापित अत्वा दूर करेशे। जिंक बरबर छे जेडेन और एने पन कौपर सलफेट ना द्रावण माँ दूबाड़ी है तो इहां पन्तमें जो जिंक जेछे एसुं करेशे यहां थी कौपर ने त्यां थी खसेडी दिये छे और एनी जेगिया पोते जोईट थी जाए छे नूँ विस्थापन करी नाखे छ अने खसेडी नाखे छे और एनी जेगिया पोते जोईट थी जाए लेसुं बनी जाए जेडेने सफोर अने शुं अलग थेगियू पोपर अलग बनी जाए तो आ एक विस्थापन प्रक्रिया छे आरी ते परीक्सा माँ तमने राशानी प्रक्रिया आपे ली होई गुए अ अने आकाया प्रक्राणी प्रक्रिया छे तो तमने तरत ख्याल आवी जेसे के एक दातुना द्रावण माथी बिजू जातु जेछे एनो उसुं करेछे विश्थापन करेछे फसरेछे अने जिगिया पोते जोईट थी जाए छे लेने विश्थापन प्रक्रिया प्लस CuSO4 aqueous इटले copper sulphate gives ZnSO4 aqueous इटले के zinc sulphate प्लस Cu solid आ प्रक्रिया मां zinc copper sulphate ना द्रावण मांती copper ने विस्थापित अत्वा दूर करे छे पीबी सॉलिड प्लस Cu ए रिते तमने विजू एक त्रीजू एक उदान तमने यहां पे लूँ छे पीबी नूँ पीबी एटले लेड बरबर छे पीबी एटले लेड इने पन तमने copper chloride ना द्रावण मां उमेर सू तो त्यां थी copper Cu ने सूं कर से पीबी लेड दूर कर से इने खसेड़ी जेशे अने इनीचे गेपोते आवी जेसे लेके पीबी चीएल टू बनी जासे अन्य कोपर अलग से जासे इटले के copper chloride gives ebCl2 aqueous इटले के lead chloride plus Cu solid आ प्रक्रिया मां लेड copper chloride ना द्रावण मांथी copper ने विस्थापित अत्वा दूर करेशे जिंक अने लेड कौपर करता वदू सक्रिय तत्वो शे ते कौपर ना संयोजन माथी कौपर ने विस्थापित करेशे द्वी विस्थापन प्रक्रिया चलो एना पच्छी नी अवे प्रक्रिया आवे छे प्रवरुत्ती द्वी विस्थापन प्रक्रिया तेली आप तेर जे चर्चा करेशे विस्थापन प्रक्रिया नी वाद करीशे बरबर छे के एक धातुना द्रावन माथी बीजी धातु एने सुम करे त्यां थी खसेडी दे यहिने तक्यां थी दूर करें और जीक् Cincड pronounce बेशी जाए। तो यहन्ये विस्थापन प्रकरिया कैवाई। 1 कसनदीमा 23 ml calcium sulphate । 20 कसनदीमा 23 ml sodium chloride । द्रावन लो बन्ने द्रावन मिश्र करो। तमें शू अवलोकन करो छो। तमें जो शो कि सफेद पदार्थ ये जे पाणी मा अध्रावे शे त्यनू निर्मान थाये शे। सोडियम सलफेट ना द्रावन मां उमेर सू तो कि सफेद पदार्थ ये जे पाणी मा अध्रावे शे त्यनू निर्मान थाये शे। आ अध्राविय पदार्थ ने अवक्षेप कहे शे। ये जे अवक्षेप उत्पन करेशे तैने अवक्षेपन प्रक्रिया कहे शे। तो ये शों कही प्रकाणी प्रक्रिया के वाए अउक्षेपन प्रक्रिया के वामा आवे। और सिल्फेटन प्रणा के ये शों करेशे शे शे शों माप्षे में प्रtes्पन प्रक्रिया आँ मंत्यां तो ये श्लावे ये श्लिघ sedan भीजू लिद्ध में प्रक्रिया के वामाने शों को आईवक्षेपन अन्यों ये सीनिर्भ्ध शेवाली रींर्स न्यों क्रिया बेरियम ख्लोराइड ना द्रावण ने से मां मेरिटू sodium sulfate ना द्रावण मां आपड़े उमेरिए तो तमें ऊपर जो इसको छो कि यह तमने एक सफेद आउशेप तमने जो आ मड़े छे बरबार छे आउशेप आपणने मड़्या अब यह आपने sodium sulfate ने बेरियम ख्लोराइड नू द्रावण ले अने बन्ने ने मिक्स करियो त्यारे आपने सफेद आउशेप मड़े आउशेप ना बरबार बी एसो फोर बेरियम शल्फेद ना उशेप मड़े अने बिजू मड़े आपने एने इने सील सोडियम क्लोराइड सोडियम एने बरबार मारू करसर नहीं देखा तू उसे स्क्रीन उपर के सोडियम एटले एने पछी प्लस बेरियम क्लोराइड मां बी ए बरबार छे बी ए तो सुन कर से जो आज सोडियम जेगी आए गोठवाई जैसे अब भी एनी जैग्याए अब भी एजिए देखाई हुआा तू आटने बी ए जैखे इकोने जैगेयाए चेसे Baba सोडियम नTT बन्ने एकिज चाहिसा करेछे विश्थापन करेерм होड़ छेवे पन्ने एकि जैने कला कजिएसीर अडियम सोडियम ने कल मकिल害 भी अशना स्थान अने जे Bacl2 अतु बेरियम क्लोराइड एमा बी ये दूर ठेई अने जग्याया सोडियम गोठवाई जाये छे एकले Nacl थे जाये बरबर प्लस Nacl निपज माँ पेलू जी तो आने कि यहाए द्वी विस्थापन आपणे आगर नी जे विस्थापन प्रक्रिया जोईती एमा एकाज दातु बीजी दातु ना द्रावण मा थी एनू खली विस्थापन करे छे अने जग्याया पोते गोठवाई जासो तो नहीं यहां तमें जो बन्ने ना जे मां गोठवाई जाये छे वरबाचे तो आने द्वी विस्थापन प्रक्रिया के वाई सोडियम क्लोराइड आम थवानू कारण शू ना द्रावण मा थी SO42 माइनस आयन अने BACL2 ना द्रावण मा थी BA प्लस 2 आयन बच्चे तमने यहां बतावे छे BACL2 ना द्रावण मा थी BA प्लस 2 आयन बच्चे प्रक्रिया थाई BASO4 ना सफेद अवक्षेप मले छे अने जे CL छे ए यहां ती दूर थे नहीं अने आब आ जोती sodium E2 जोईट थाई छे बरबर छे BG2 ती निपज sodium chloride छे ए जे द्रावण मा ज रहे छे आवी प्रक्रियावो के जेमा प्रक्रियको वच्चे बे आयनो नी आपले थती होई बरबा लिए जे प्रक्रियको छे एमा आयनो नी शे आपले थाए छे एक माथी sodium E1 ताई चे एक माथी बेरियम आयन बने ने एक भी जा साथे आपले करे छे बरबाड छे अने आरितना निपज मां BSO4 अने NACL बनावे छे तो आने द्वी विस्थापन प्रक्रिया कहे छे प्रवरुत्ती याद करो के जहमा लेड नाइटरेट अने पोटेशियम आयोडाइडना द्रावण ने मिश्र करेला छे 1. उत्पन थैला अवक्षेप कया रंगना हता? उत्पन थैला अवक्षेप पीडा रंगना हता? तमे अवक्षेपी थैला सैयोजन्नू नाम आपी शक्षो? हाँ, अवक्षेपी थैला सैयोजन्नू नाम लेड आयोडाइड छे 2. आ प्रक्रिया माटे संतुलित रास्यानिक समिकरण लखो आ प्रक्रियानों संतुलित समिकरण PbNO32 प्लस 2ki गिवस Pb… आपने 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 एक प्रक्रिया जोहीती के लेड नाइट्रेट यहले के PbNO32 अने प्लस 2ki एक पोटेश्यम आयोडाइड आ बंडे ने जैरे मिक्स करिये बरबर त्यारे अपने आवाँ पीडा कलर ना आउक्षेप मडे छे तो यह पीडा कलर ना आउक्षेप जे छे यहनू नाम सूं छे तो याद राग जो लेड आ आयोडाइड आवी तमने प्रहिक्सामा पुछातो होई छे प्रस्णा के लेड नाइट्रेट अने पोटेश्यम आयोडाइड नी मिश्र करवाती केवा रंग ना आउक्षेप मडे छे तो यहां आवे छे पीडा रंग ना आउक्षेप अने यहनू नाम लखो तो लेड आय अप्रस्णा तमने पूछे तो आ प्रस्णानों जवाब आडिते छे लेड नात्येट अने पोटेश्यम आयोडाइड ने मिश्र करवाती मरता पीडा रंग ना आउक्षेप ॐરાબઝ ॐામ ખીત ફખૅણુ મલે ખ૸ીંફ કેય આ રંગ્ત પ્સીત કેય આસેપંય બલાસ્ય well फ्रक्रिया चे द्वी विष्थापन कारण के Pb plus 2 आने I minus 2 Ion वच्चे प्रक्रिया थाईने Pb परबल Pb छे ए धनाएन दरावे छे आने Ij छे ए रूनाएन दरावे छे ले के I माथी I रूनाएन अलग थाई आने पोटेश लेड नाइटरेट माथी Pb धनाएन दू थाई ले धनाएन कोणी साथ्याकर साशे रूनाएन साथ्याकर साशे ले Pb I I याँ बन से प्रव्रुत्ती एक ग्राम कौपर नो भुक्को दरावती चाईना डिस ने गरम करो तमे शू अवलोकन करो छो कौपर ना बुक्कानी सापाटी पर काड़ा रंग ना कौपर टू अक्साईड नू पड़ जामी जाए छे अताव पदा मे राएने कौपर ओक्साईड बनवा थी आम थाई छे 2 Cu लस O2 नी उष्मा साथे प्रक्रिया करवा थी 2 Cuो मढे जो आ गरम करेला पदार्थ एटले के Cuो पर थी हाइड्रोजन वायू पसार करवा मा आवे तो प्रकी गामी इटले के उन्दी प्रक्रिया थवाना कारणे जपारी पाचो काड़ो रंग छे दूर थी जासे बरबर आने वरी पाचो जी कोपर पेलू आतु यह अन्यों रंगनू अटी परनू काड़ा रंगनू आवरं एक कथा आयरत मा फिरवाई छे अने कोपर इटले के ताम पाचो कोपर आतु यह अन्यों आतु यह अन्यों इटले ताम बूर्ग दहूाइछे जो प्रक्रिया दर्म्यान अदार्थ ओक्सिजन मेडवे तो तेनु ओक्सिडेशन थयू तेम कहवाद बरबर अवे यहां बिजी एक प्रक्रिया ओक्सिडेशन और्णार्थ प्रक्रियानि वाद करे छे तो तम्य जो प्रक्रियान इनद हारत सीयु ओक्सिजन प्रक्रिया दर्म्यान पदार्थ ओक्सिजन गुमावे तो त्यानू रिडक्षन थायू टैम के? प्रक्रिया दर्म्यान पदार्थ ओक्सिजन गुमावे तो त्यानू रिडक्षन थायू छेू अने त्यानू रिडक्षन थायू छेू अने त्यानू रिडक्षन थायू छेू बीजा शब्दु मां कही ए तो प्रक्रिया धर्म्यान एक प्रक्रियाक ऊक्षिडेशन पामे छे ज्यारे बीजो रिडक्सन पामे छे आवी प्रक्रियाओने ओक्सिडेशन रिडक्षन प्रक्रियाओ अत्वा रेडोक्स प्रक्रियाओ कहे छे omet लेडोक्स प्रक्रियाओना किटलाइक अन्या उधारणो बिधिरेडोक्स प्रक्री आपक्रिय प्रक्री था मैं जोई इशा को ज्ग ऑक्साइड और स्कार्भन तो ज्ग शूँ कर शे मनाती ऐक ऑक्सिजन पीर तो तूर में ले। ऐख्शिजन आपई दिदो एने दूर थियो दूर थियो एटले जेडेन ओनु शूं थाई सूं थासे तो रिड़क्षन थासे औने यहां कार्बन जे छे एई आईयां थी ओक्सिजन मेड़ाव से एटले माथी C1 बन्द शें शूं थाईये ओक्सिजनBirशन थाई औनने औक्सिजनमेटव हुऊ इटले एउटले यक्सिजन मेड़ावा जीनक फैस्युकयशन थाई यहां इटले के CO मा ओक्सिडेशन थायू छे, अने जिंक ओक्साइड नू इटले के ZNO नू जिंक इटले के जसत इटले के ZN मा रिडक्षन थायू छे MnO2 प्लस 4HCl गिवस MnCl2 प्लस 2H2O प्लस प्रक्रियाव मा HCl नू CL2 मा ओक्सिडेशन थायू छे, जारे MnO2 नू MnCl2 मा रिडक्षन थायू छे 4Na solid प्लस O2 gas गिवस 2Na2O solid प्रक्रियाव मा Na नू ओक्सिडेशन थायू जारे MnO2O प्लस प्लस ओक्सिडेशन नू रिडक्षन थायू उदाहराणों पर थी आपने कही शक्ये के प्रक्रियादर्मियान जो पदा तो प्रक्रिया दर्मियान जो पदाट ओक्सिजन मेढ वें प्रक्रिया थती होई ए दर्मियान जे पदाट ओक्सिजन मेढ वतो होई अथimiento नीची ने आतम नहीं आ ? ओक्सीजन मेड़ें जो तर्म्यान जे पदाद ओक्सीजन ने इस्णन उर्फ प्रक्रिया तर्म्यान जे पदाट अथ्वा हैड़ोजन गुवआवे ये उसह उन्सा थाए अउकसीडेशन थाए अने रिडक्षण कोन रिडक्षण कोन पा में तो ने प्रक्र किया दर्म्यान ने पदाथ उकसीजन गुमवे अने हैड्रोजनमेडवे अचार प्रिडक्षण मंथाद्वे जो प्रक्रिया दर्म्यान पदार्थ ओक्सिजन गुमावे अत्वा हाइड्रोजन मेडवे तो ते रिडक्षन पामे शे जो प्रक्रिया दर्म्यान पदार्थ ओक्सिजन गुमावे तो ते रिडक्षन पामे शे व्रुत्ति याद करो एजेमा मेगनेशियम नी पट्टी हवा मा इटले के ओक्सिजन मा प्रज्वलीत जोत्ती सलगे छे अने सफेद पदार्थ मेगनेशियम ओक्साड मा फेरवाई छे आ प्रक्रिया मा मेगनेशियम नू ओक्सिडेशन थयू छे के रिडक्षन आ प्रक्रिया मां मेगनेशियम नो उक्साइड के वाई तो आ प्रक्रिया में प्रक्रिया आगर जोई गया था मेगनेशियम नी पट्टी वारी मेगनेशियम नी पट्टी ने ज्यारे गरम करवा मा आवे ए ज्यारे उक्सिजन साथे स्यों जाए छे अने एमा थी एक सफेद क बन ये मेगनेशियम ही ओक्सीजन विध होग, तोि आपने वियाख्याँ सिखी की हम वना, के जीग ऊक्सीजन वोले include बरबज हम ऩंग खें इना ओक्सीजन वेणी जीग फोगियाँ . બિજી રીતે કે ઉઓહે તો જે હાઇડ્રોજન કુમાવે એનું ઓક્શિડેશન થાય જે હાઇડ્રોજન મેડ્વે એનું થસે ઓક્શિડેશન થાયું કારણ કે મેગનેશમ એ ઓક્શિજન મેડ્વે છે અને તેનું મેગનેશિયમ તો આજે આપણે જે અભ્યાસકરેઓ વિસ્થાપણ પ્રક્રીયા દ્વી વિસ્થાપણ પ્રક્રીયા અને ઓક્શિડેશન અને રીડક્શન પ્રક્રીયાઓ અટલાની આપણે સમજુતી મેડવી અવે નક્સ્ટ આશને અંદર આપણે મરશું અને